अगर आप कचौरी और समोसा खाने के शौकीन हैं तो आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। नमस्कार, मैं हूँ रेखा, मेरी Super Rasoi में आप लोगों का स्वागत है। और आज हम बनाने जा रहे हैं एक कप गेहूं के आटे से बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी, क्योंकि हम इसे गेहूं के आटे से बनाएंगे और बहुत ही कम घी ऑयल का इस्तेमाल करेंगे। बनाने में बहुत आसान है, आप इसे नाश्ते में बनाकर खा सकते हैं, सॉस के साथ, हरी चटनी के साथ, या वैसे भी खाएंगे तो बहुत ही बढ़िया लगेगी और मिनटों में बनकर तैयार हो जाता है ये। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। तो चलिए बना लेते हैं बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हमने खाली बर्तन लिया है, इसमें डाल रही हूँ मैं एक कप गेहूं का आटा और ये सादा वाला आटा है जिसे चपाती बनाते हैं ना, वही वाला आटा लिया है। अब यहाँ पर डालेंगे एक चौथाई कप सूजी यानी कि रवा। तो सूजी जैसी भी हो मोटी बारीक आप ले लीजिएगा, चम्मच से मापेंगे तो चार चम्मच हमारी सूजी है। अब यहाँ पर डाल रहे हैं एक चम्मच कसूरी मेथी, आधा चम्मच नमक स्वाद के अनुसार डाल लीजिएगा, आधा चम्मच यहाँ पर मैंने अजवाइन ली है, हाथों से क्रश करके डाल दीजिएगा, स्वाद बहुत बढ़िया आता है। एक टेबल स्पून डाल रही हूँ देसी घी, मेल्ट किया हुआ घी डाल रही हूँ, आप यहाँ पर रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। दो पिंच डाल रही हूँ हल्दी, हल्दी से कलर बहुत बढ़िया आएगा नाश्ते का। सभी को अच्छे से मिक्स कर दीजिए, बढ़िया से इसे मिक्स कर देंगे। देखिए अब यहाँ देखिए अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है और जब मैं इसकी मुट्ठी बांध रही हूँ तो देखिए मुट्ठी इसकी बन रही है, अच्छा सा मोन हो गया है। अब यहाँ पर मैंने पानी लिया है, थोड़ा थोड़ा पानी डालते उसका आटा लगाएंगे। आटा आपको बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं करना है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं रखना है, जैसे रोटियां बनाते हैं ना वैसा ही आटा आपको इसका लगाना है। अब यहाँ देखिए आटा हमारा लगकर तैयार हो चुका है, तो थोड़ा सा इसे मसल देती हूँ। आटा देखिए मैंने सॉफ्ट ही लगाया है। देखिए अब क्या करेंगे, इसे ढक कर रखेंगे, दस से पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे ताकि इसमें सूजी जो है ना अच्छे से फूल जाएगी और तब तक इसका मसाला बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ देखिए मसाला बनाने के लिए मैंने दो आलू लिए हैं, उबले हुए आलू हैं, उन्हें ठंडा कर लिया था। अब इन्हें हाथों से इस तरह से क्रश कर लेंगे। अब यहाँ देखिए आलू को अच्छे से मैंने हाथों से मैश कर लिया है। आप चाहे तो इसे ग्रेटर से ग्रेट कर सकते हैं, मैं हाथों से अच्छे से मैश कर लेती हूँ। जो भी बड़े चंक्स उसे तोड़ लिया है मैंने, देखिए इस तरह से। अब इसमें कुछ मसाला ऐड करेंगे, तो यहाँ पर डाल रही हूँ मैं आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चुटकी हल्दी, आधा चम्मच डाल रही हूँ चाट मसाला, आप यहाँ पर अमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच डाल रही हूँ भुने हुए जीरे का पाउडर, एक चौथाई चम्मच डालेंगे यहाँ पर गरम मसाला। बहुत ही चटपटा सा नाश्ता बनकर तैयार होगा। आधा चम्मच से थोड़ा सा कम मैंने डाला है नमक, आप स्वाद के अनुसार डाल लीजिएगा। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। आप यहाँ पर मसाला आपके हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ देखिए मैंने मसाला अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पर डाल रही हूँ हरा धनिया। आप यहाँ पर हरी मिर्च, प्याज जो भी डालना चाहे डाल सकते हैं, लेकिन आज मैं इसे बहुत ही सादा सिंपल बना रही हूँ क्योंकि मिनटों में बनकर ये तैयार हो जाता है, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है। यहाँ देखिए अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। अब क्या करेंगे, छोटे-छोटे से इसके लड्डू बनाएंगे यानी कि बॉल्स बनाएंगे।
यहाँ देखिए मैं इस तरह से इसे बॉल्स बना रही हूँ और इस तरह से सभी बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। अब यहाँ देखिए मैंने सभी मसाले की बॉल बनाकर तैयार कर ली है। इन्हें उठाकर साइड में रखेंगे। अब यहाँ पर देखिए आटे को देख लेते हैं, आटा भी जो है अच्छे से रेस्ट कर चुका है। अब इसे थोड़ा सा मसल लीजिए बढ़िया से। अब यहाँ देखिए आटे को मैंने अच्छे से मसल लिया। अब इसे दो भागों में डिवाइड करेंगे, दो हिस्सों में बांट लीजिए इस तरह से। देखिए आटा देखिए सॉफ्ट ही लगाया था मैंने, तो मैं इसके दो भाग कर लेती हूँ। एक पोर्शन को लेकर आपको बड़ा सा एक पेड़ा बनाना है। और यहाँ पर देखिए किचन काउंटर को अच्छे से क्लीन कर लिया था और अब यहाँ पर मैं ये रोटी बेल रही हूँ। तो सूखा आटा लगा लीजिए थोड़ा सा, अगर आपको दिक्कत हो रही है तो यहाँ मैंने सूखा आटा लगाकर इसको बेलना शुरू किया है। तो बहुत ज़्यादा इसे पतला नहीं बेलना है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना, जैसे रोटी बनाते हैं ना वैसा ही इसे रखेंगे। अब यहाँ पर देखिए मैंने इसे बेल लिया है तो थोड़ा सा इस तरह से मोटा रखा है क्योंकि इसे और बेलने वाले हैं। देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, थोड़ा मोटा है, हम इसे थोड़ा और बेलेंगे। उससे पहले यहाँ पर कुछ मसाला डालेंगे। तो यहाँ पर डाल रही हूँ मैं चिली फ्लेक्स यानी कि कुटी हुई लाल मिर्च। इससे बहुत ही सुंदर दिखता है हमारा नाश्ता। यहाँ पर थोड़े से तिल लिए हैं और अब डालेंगे हरा धनिया। अब इसे थोड़ा सा और बेल कर तैयार करेंगे ताकि जो मसाले अच्छे से चिपक जाए और ये थोड़ा सा पतला भी हो जाए। यहाँ देखिए मैं इसे थोड़ा बेल रही हूँ इस तरह से। अब क्या करेंगे, इसे कट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह की कटोरी ली है मैंने, जिसके किनारे इस तरह के हैं, इससे कट जाएगा इजीली। आप चाहे तो यहाँ पर कोई भी गिलास या कटोरी जैसी भी हो आपके पास ले सकते हैं। तो मैं इस तरह से इसे कट कर रही हूँ। तो यहाँ देखिए मेरी चार पूरी बनकर तैयार हुई है इसमें। और ये जो भाग बचा है ना साइडों का, इसे आप फिर से इस्तेमाल कर सकते हैं पूरी बनाने में, यानी कि इस तरह से रोटी बनाने में। देखिए इसे उठाकर साइड में रख देते हैं। और ये जो हमारी पूरी सी तैयार हुई है उन्हें थोड़ा सा बेल कर थोड़ा बढ़ा लेते हैं इस तरह से। देखिए ये नाश्ता बहुत जल्दी बनकर तैयार होता है। थोड़ा सा इसे मैंने बेल लिया है ताकि थोड़ा पतला हो जाए ये। अब यहाँ पर एक पूरी को लेना है और जिस साइड हमने मसाला लगाया है उसको नीचे रखना है और यहाँ पर मसाले की बोल लेकर इसे अच्छे से इसे पैक कर देना है। देखिए इस तरह से देखिए बहुत इजीली हो जाता है और ये हमारा एक नाश्ता बन गया है। देखिए मिनटों में बनकर तैयार हो जाता है। देखिए और कितना सुंदर लग रहा है। तो चलिए इसी तरह से और बताती हूँ। जो मसाले वाला भाग है उसे नीचे रखिएगा, धनिए वाला और सादे वाला ऊपर रखकर उसमें मसाले की बॉल रख दीजिए और इस तरह से पैक कर दीजिए। ये देखिए तो इसी तरह से हमें सारा नाश्ता बनाकर तैयार करना है। ये देखिए अब यहाँ देखिए मैंने सारा नाश्ता बना लिया। देखिए तो आप इसे फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन हम आज कम तेल में नाश्ता बना रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने लिया है अप्पम मेकर, गैस पर रखा है, गैस को मैंने स्लो कर दिया है और हल्का सा इसे गर्म होने देते हैं। तब तक इसमें डालेंगे घी। आप यहाँ पर तेल भी डाल सकते हैं, मैं घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। घी से बहुत ही खस्ता नाश्ता बनकर तैयार होता है। अब यहाँ देखिए हल्का सा गर्म हो गया है, हल्की हल्की हीट आ रही है इसमें। गैस को आपको स्लो रखना है और नाश्ता आपका इसमें रख देना है। ये देखिए तो सारा नाश्ता जितना बनाया आप इसमें रख दीजिए।
अब यहाँ देखिए, मैंने नाश्ता इसमें रख दिया है और अब इसे एक से दो मिनट में चेक करते रहेंगे और पलटते रहेंगे। तो अभी पकने देते हैं एक से दो मिनट के लिए। तो चलिए अब इसे चेक करते हैं। देखिए, अभी थोड़ा पका नहीं है, सिकने लगा है थोड़ा थोड़ा सा, फिर से इसे पलटेंगे। अब यहाँ देखिए एक से दो मिनट हो चुकी है तो इसी साइड को चेंज करिए इस तरह से। और जिस साइड से नहीं सीखा हो उस साइड से आप इसे अलट पलट कर सकते हैं। ये देखिए थोड़ा थोड़ा कलर आने लगा है इसका। तो यहाँ पर मैंने सभी को पलट दिया है और यहाँ पर थोड़ा घी डाल देंगे इस पर। इससे क्या होगा ना, बहुत ही खस्ता हमारा नाश्ता बनेगा। तो इसे बार बार में अलट पलट करते हुए हमें बढ़िया सा कलर देना है, अच्छा सा कलर आना चाहिए और खस्ता से करारे से बन जाने चाहिए। ये देखिए मैं इसे बार बार में अलट पलट कर रही हूँ और इसे बनने में छः से सात मिनट लगती है, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है। मिनटों में बनकर तैयार होने वाला नाश्ता है दोस्तों। तो चलिए इस फिर से इसे पकने देते हैं। अब यहाँ देखिए बीच वाली जो नाश्ता है ना, उसमें बहुत ज़्यादा हीट लगती है, इसलिए मैं साइड इसकी चेंज कर रही हूँ और जो नहीं पका है उसे बीच में कर रही हूँ इस तरह से देखिए, क्योंकि बीच में हीट ज़्यादा लगती है। तो चलिए फिर से इसे पका लेती हूँ। अब यहाँ देखिए हमारा नाश्ता जो है अच्छे से बन गया है, अच्छा सा कलर आ गया है, देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। कलर देखिए कितना प्यारा है और अच्छे से पक भी चुका है, बहुत खस्ता लग रहा है। देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ, देखिए बहुत ही बढ़िया से बनकर तैयार हुआ है। तो एक मिनट के लिए मैं इसे और पकाऊंगी। तो गैस को यहाँ पर मैंने स्लो ही रखा था, फुल गैस मत कीजिएगा वरना अच्छे से नहीं सीख पाएगा। तो यहाँ पर गैस को स्लो करके एक मिनट में और पका लेती हूँ इसको। एक मिनट बाद में आपको दिखाऊंगी। आप यहाँ देखें सभी जो नाश्ता है अच्छे से पक चुका है। देखिए सभी की साइड अच्छे से कलर पकड़ चुकी है। देखिए कितना बढ़िया सा कलर आया इनका और बहुत ही खस्ता लग रहे हैं। ये देखिए बहुत बढ़िया नाश्ता बनकर तैयार हुआ है हमारा। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं गर्मा गर्म। आप इसे सॉस के साथ खा सकते हैं, आप इसे हरी चटनी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगता है। और देखिए मिनटों में बनकर तैयार हो गया है, बहुत ज़्यादा ऑयल या घी की ज़रूरत नहीं पड़ी है हमें। ये देखिए नाश्ता देख लीजिए आप। आप इसे मसाला बाटी भी कह सकते हैं, बहुत बढ़िया लगती है। तो मैंने तो इसे सॉस के साथ सर्व किया है दोस्तों। आप इसे किसके साथ एंजॉय करने वाले हैं ये ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और आपको रेसिपियां कैसी लगती है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और आपको ये नाश्ते की रेसिपी कैसी लगी ये भी बताइएगा। और आप इस नाश्ते को क्या नाम देंगे ये ज़रूर मुझे बताइएगा। आप चाहें तो इसे मसाला बाटी भी कह सकते हैं, बहुत टेस्टी लगती है ये।
वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।